हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि Realme UI के स्मार्टफोन में Realme के Official फेम इस्टोर पे आपको कई सारे फॉंट्स देखने को मिल जाते हैं उनमें से maximum font जो अच्छे होते हैं वो paired होते हैं बट कुछ font उसमें free video अगया है जिसे आप free में यूज़ कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं उन्ही free font में से top 5 font लेके आऊ हूँ जिसे मैं आपके साथ share करने वाला हूँ और वो सारे font काफी ज़्यादा कमाल कियाने वाली हैं तो अगर आप भी यह जानना चाहते हैं तो प्लीज वीडियो को सुरू से लेके अंतर देखीगा और आपसे एक request है कि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कर दीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्लिक करके आल पे कर लीजेगा जिसे के जब भी कोई नए वीडियो अप्लोड होगी तो आपको notification मिलेगा सबसे पहले तो चलिए अब और अधिक आपका समय नो लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं अभी जो font मैंने apply किया है ये एक paid font है तो अगर आप भी ये सीखना चाते हैं कि किसी भी paid font को कैसे free में apply किया जाता है तो इस वीडियो के description में आपको एक वीडियो के link मिल जाएगी आप वहाँ से जाके ये सीख सकते हैं कि किसी भी realme के font को कैसे free में apply करते हैं फिलाल बात करते हैं top 5 font के बारे में तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अगर पहले font की तो सबसे पहले font के लिए आपको अपने theme store में जाना है then search वाले icon पे जाके आपको search करना हो cherry fantasy hello इस्कीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा आपको same यही spelling search करना है search करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का font आपके सामने आएगा यह font आप apply करके एक बार use किजिएगा यह font काफी ज़्यादा अच्छा लगता है so जैसा कि देख सकते हैं देखने में यह कुछ इस तरह से लेगा मुझे तो यह personally काफी ज़्यादा अच्छा लगता है आप मुझे comment में बताइएगा कि आपको इन सारे fonts में से कौन सा font सबसे ज़्यादा अच्छा लगा so यहाँ से आप इस font को बिलकुल free में apply कर पहेंगे और अगर बात करें दूसरे font की तो उसके लिए आपको सर्च में जाना है then वहाँ पर सर्च करना है good, good bye, hello ऐसा सर्च करने का बात देख सकते हैं कुछ इस तरह का font आपके सामने आ जाएगा यह font भी काफी ज़्यादा अच्छा लगता है मेरा प्रसनली यह font काफी ज़्यादा favorite है तो आप इस font को भी असानी से free में try कर पाएंगे और यहाँ पर बात कर यगर तीसरे font की तो तीसरे font आप देख सकते हैं आपको home screen पर so कर रहा होगा आपको यह तीज लिख के सर्च करना है सर्च करने के बाद देख सकते हैं कुछी इस तरह का font आपके सामने आ जाएगा यह font काफी ज़्यादा अच्छा लगता है और आपके phone के look को काफी ज़्यादा enhance कर देता है तो आप इस font को भी use कर सकते हैं तो अगले font के बारे में बात करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देजेगा और बात करें हैं अपे अगले font की तो अगला font अगर आपको colorful font ज़्यादा पसंद है अपने smartphone को पुरी तरह से colorful font में बदलना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस्कीम पे दिखाई दे रहा है यह message आपको अपने theme store में type करना होगा ऐसा type करने के बाद देख सकते हैं कुछी इस तरह का font आपके सामने आ जाएगा तो अगर आप इस font को apply करेंगे तो आपका smartphone पुरी तरह से colorful हो जाएगा जैसा कि देख सकते हैं जितने भी सारे text आपको दिखाई देंगे वो सारे colorful दिखाई देंगे और देखने में भी यह बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो आप इस font को भी एक बार apply करके देखिएगा काफी ज़्यादा अच्छा font है और अगर हम पर बात करें सबसे आखरी font की तो आखरी font के लिए आपको इसके इंपी दिखाई देरा है यह message आपको अपने theme store में search करना है जैसी जिस आप इससे search करेंगे देख सकते हैं कुछी तरह का font आपके सामने आ जाएगा यह font भी काफी ज़्यादा अच्छा लगता है मेरा personally favorite है जैसा कि देख सकते हैं यह font काफी ज़्यादा professional भी लगता है तो आप इसे permanently लगा के use भी कर पाएंगे और सबसे अच्छी बात तो यह है कि यह सारे fonts बिल्कुल free हैं आप इने बिल्कुल free में life time यूज़ कर पाएंगे I hope guys आपको यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को like कीज़े हमारे चैनल को अभी तक subscribe ने किया है तो प्लीज हमारे चैनल को भी subscribe कर लीज़े और साथी साथ अगर आप यह जाना चाहते हैं Top 5 themes के बारे में तो उस वीडियो के link आपको वीडियो के description में मिल जाएगी वहाँ से उस वीडियो को भी आप check out कर सकते हैं और किसी भी Realme के font को कैसे बिल्कुल free में यूज़ करना है उस वीडियो के link आपको वीडियो को description में मिल जाएगी तो जाएगे वहाँ से उस वीडियो को check out कर लिजे तब तक के लिए इस वीडियो को यही पर समाप्त करके हैं अपना ख्याल करकिए और अपने family का भी ख्याल करकिए जय हिन, जय भारत